हेलो दोस्तों, लास्ट लेक्चर में हमने विस्कोसिटी के बारे में डिस्कशन किया था, उसी डिस्कशन को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं। अब पढ़ते हैं kinematic viscosity, जिसको न्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। देखो kinematic viscosity क्या होती है? Kinematic viscosity is the ratio of dynamic viscosity to the density of fluid. It is the ratio of dynamic viscosity of fluid to the density of fluid. ये हुई आपकी kinematic viscosity की डेफिनेशन। बट कभी-कभी ये डेफिनेशन सही नहीं होती है। एक्चुअल में जब इसको नाम दिया गया था, ये रेशो है, इसको नाम क्यों दिया गया था? क्योंकि जो म्यू बाय रो टर्म है, म्यू बाय जो रो टर्म है, ये बार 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 आ रही थी fluid mechanics एनालिसिस में। तो बार बार जो टर्म आ रही थी, इसको एक सुविधा के लिए इसको एक नाम दे दिया गया kinematic viscosity. फिजिकली इसका कोई मतलब नहीं है, सिर्फ ये रेशो है म्यू बाय रो का। ओके, तो अब देख लेते हैं इसकी यूनिट क्या होती है। तो यूनिट के लिए हमें म्यू की यूनिट चाहिए और रो की यूनिट चाहिए। म्यू की यूनिट लिख लेते हैं, जो सबसे बेसिक यूनिट थी क्या थी? केजी पर मीटर पर सेकंड। और डेंसिटी, डेंसिटी की यूनिट क्या होती है? KG per metre cube divide by KG per metre cube. अब इसको ऊपर ले जाते हैं तो इस यूनिट को ऐसे लिखेंगे केजी मीटर पर सेकंड। और जो ये यूनिट है केजी पर मीटर क्यूब, आप इसको ऊपर लेके जाएंगे इससे तो ये क्या हो जाएगी? ऑपोजिट हो जाएगी, यानी कि आ जाएगा मीटर क्यूब पर केजी। केजी से केजी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे एक मीटर है, एक मीटर से यहाँ पर मीटर की पावर एक कैंसिल हो जाएगी, दो बच जाएगी आपके पास। ये आया मीटर स्क्वायर और यहाँ पर एक सेकंड बचा है आपके पास, मीटर स्क्वायर पर सेकंड। तो न्यू की यूनिट जो होती है वो होती है मीटर स्क्वायर पर सेकंड। अब डायमेंशन देख लेते हैं इसका। डायमेंशन, डायमेंशन तो बहुत इजी है अब लिखना, क्योंकि देखो मास यहां पर नहीं है, मास क्या है? नहीं है, केजी की कोई यूनिट नहीं है लास्ट में इसमें, तो मास एम की पावर जीरो, एल लेंथ की पावर मीटर का स्क्वायर है, लेंथ की पावर टू, और टाइम की पावर, टाइम की पावर वन है, सेकंड एक बार लिखा हुआ है तो, बट ये डिवीजन में है, डिवीजन में है तो ऊपर लेके जाएंगे तो माइनस वन हो जाएगा। ये हुआ इसका डायमेंशन। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, L square T raise to power minus one, ये हुई इसकी डायमेंशन। एक्चुअली कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है और इसकी यूनिट है वो सेम है, सिमिलर टाइप की लगती है, बट सेम नहीं होती है। कैसे? एक्सेलरेशन की जो यूनिट होती है वो क्या होती है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर, उसमें स्क्वायर नीचे होता है, और जो kinematic viscosity की यूनिट है इसमें स्क्वायर ऊपर है, यहां पर स्क्वायर नीचे है और यहां पर स्क्वायर ऊपर है। तो ये डिफरेंस होता है एक्सेलरेशन की यूनिट में और kinematic viscosity की यूनिट में।
अब इसकी यूनिट देख लेते हैं सीजीएस सिस्टम में। इन सीजीएस सिस्टम, सीजीएस सिस्टम में इसकी यूनिट लिखते हैं स्टोक। सीजीएस सिस्टम में इसकी यूनिट होती है स्टोक, और one stoke is equal to होता है वन सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड। तो फिर से कन्वर्जन हमें चेक करना पड़ेगा कि आपको स्टोक अगर गिवन है तो एमकेएस यूनिट में इसको कैसे चेंज करेंगे। देखो जो एमकेएस वाली है वो ले लेते हैं पहले, कौन सी, metre, sorry metre square per second. MKS में क्या थी इसकी unit, metre square per second. Metre square, one metre square per second ले लिया हमने। मीटर स्क्वायर को हम सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो वन मीटर, वन मीटर में कितने होते हैं, वन मीटर में होते हैं आपके हंड्रेड सेंटीमीटर। तो वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो वन मीटर का स्क्वायर है तो यानी कि हंड्रेड सेंटीमीटर का स्क्वायर डिवाइड बाय सेकंड। तो हंड्रेड का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ten raise to power four लिख लेते हैं इसको, ten raise to power four centimetre square per second. और सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड को क्या लिखा था, स्टोक। सेंटीमीटर पर सेकंड को, सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड को क्या लिखा था, स्टोक। तो यानी कि one metre square per second is equal to ten raise to power four stoke. But question में जो गिवन होगा, स्टोक में अगर गिवन है तो उसको एमकेएस में कैसे चेंज करेंगे ये देखना है हमें। तो वन स्टोक की वैल्यू क्या हो जाएगी, one stoke is equal to, ये टेन रेज टू पावर फोर है उधर चला जाएगा, one divide by ten raise to power four into metre square per second, ये लिख सकते हो आप। या फिर क्या कर सकते हो, one stoke is equal to ten raise to power minus four. ये अगर टेन रेज टू पावर फोर को हम ऊपर लेके आते हैं तो पावर कहां चली जाएगी, माइनस में, ten raise to power minus four metre square per second. तो आपको कभी भी अगर कभी भी स्टोक में यूनिट गिवन हो तो क्या करो, simply ten raise to power minus four से मल्टीप्लाई कर दो, वो आपकी किस में कन्वर्ट हो जाएगी, मीटर स्क्वायर पर सेकंड में। तो ये हुआ kinematic viscosity के बारे में। अब इसके आगे थोड़ा सा और डिस्कशन करते हैं। अब देखते हैं कि टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होगा विस्कोसिटी पे, variation of viscosity with temperature. तो टेम्परेचर का चेंज देखने से पहले हम थोड़ा सॉलिड, लिक्विड और गैसेस के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। कैसे, देखो सॉलिड के जो मॉलिक्यूल होते हैं वो इस टाइप से होते हैं, बिल्कुल एक दूसरे से सटे हुए सॉलिड के मॉलिक्यूल्स।
ये होते हैं सॉलिड, सॉलिड के मॉलिक्यूल। और लिक्विड के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो होते हैं थोड़े से दूर दूर, रैंडमली थोड़ी सी दूर दूर होते हैं, ये होते हैं लिक्विड के मॉलिक्यूल्स। और इसके बाद गैसेस के जो मॉलिक्यूल होते हैं, गैसेस के मॉलिक्यूल होते हैं बहुत दूर दूर, बहुत दूर दूर, एक मॉलिक्यूल यहाँ पे, एक मॉलिक्यूल यहाँ पे, सपोज करो एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, ये होते हैं गैसेस के मॉलिक्यूल। अब जो सॉलिड के मॉलिक्यूल होते हैं ये बिल्कुल एक दूसरे से सटे हुए होते हैं। जैसे आप कह सकते हो कि हस्बैंड वाइफ है, जिनका बॉन्डिंग क्या है, पूरी लाइफ का है, ये हस्बैंड वाइफ है, पूरी लाइफ का बॉन्डिंग है। जो लिक्विड के मॉलिक्यूल होते हैं ये होते हैं फ्रेंडशिप की तरह, दो दोस्त, दो दोस्तों के बीच में रिलेशन तो है लेकिन वो हस्बैंड वाइफ वाला नहीं है, परमानेंट रिलेशन नहीं है। और जो गैसेस के मॉलिक्यूल होते हैं उनका मॉलिक-, उनका रिलेशन आपस में होता है जस्ट लाइक अननोन। अननोन है भैया, हमें कोई किसी से मतलब नहीं है, अगर कोई अननोन बंदा आ जाएगा तो इस, उससे आपको कोई मतलब होगा, कोई मतलब नहीं है। तो देखो हमारा जो है, हम fluid पढ़ रहे हैं तो हमें मेन फोकस करना है इन दोनों पे, लिक्विड्स पे और गैसेस पे। अब लिक्विड्स के जो मॉलिक्यूल है वो फ्रेंड है, आपस में दोस्त हैं, तो उनके बीच में कुछ ना कुछ बॉन्डिंग है। सपोज करो दोनों ने आपस में हाथ पकड़ा हुआ है, दोनों ने आपस में हाथ पकड़ा हुआ है, उनके बीच में क्या है, बॉन्डिंग है कुछ ना कुछ। उस बॉन्डिंग को बोलते हैं कोहेसिव फोर्स। जो बॉन्ड है, मतलब एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल को पकड़ा हुआ है, उसमें कोहेसिव फोर्स होता है। और गैसेस के मॉलिक्यूल में कोहेसिव फोर्स, क्योंकि मॉलिक्यूल बहुत दूर दूर है, अनजान है, कोई मतलब नहीं है, कोहेसिव फोर्स बहुत ही कम होता है, नेग्लिजिबल अमाउंट का कोहेसिव फोर्स होता है। तो लिक्विड में क्या हुआ, कोहेसिव फोर्स हुआ काफी सारा, और गैसेस में कोहेसिव फोर्स नेग्लिजिबल है। तो पहले लिक्विड के बारे में चेक कर लेते हैं। देखो जो विस्कोसिटी होगी वो किसकी वजह से होगी, कोहेसिव फोर्स की वजह से। एक मॉलिक्यूल अगर जाना चाह रहा है, दूसरा मॉलिक्यूल उसको जाने नहीं दे रहा है, क्योंकि वो उस कोहेसिव फोर्स की वजह से। अब विस्कोसिटी आपकी आई कोहेसिव फोर्स की वजह से, बट जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाते हैं, हम किसका इफेक्ट देख रहे हैं, टेम्परेचर का। जैसे हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, जब टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो कोहेसिव फोर्स की वैल्यू कम हो जाती है, कोहेसिव फोर्स की वैल्यू डिक्रीज हो जाती है। और कोहेसिव फोर्स डिक्रीज हो जाएगा, कोहेसिव फोर्स डिक्रीज हो जाएगा तो रेजिस्टेंस टू दी फ्लो भी डिक्रीज हो जाएगा। जब कोहेसिव फोर्स डिक्रीज हो जाएगा तो रेजिस्टेंस टू दी फ्लो भी डिक्रीज हो जाएगा, और resistance to the flow decrease होगा तो इसका मतलब रेजिस्टेंस क्या होता है, विस्कोसिटी, इसका मतलब विस्कोसिटी भी डिक्रीज हो जाएगी। तो हम कह सकते हैं कि लिक्विड्स के लिए, for liquids म्यू की वैल्यू डिक्रीज होती है जब आप टेम्परेचर को इंक्रीज करते हो। जब आप टेम्परेचर को इंक्रीज करते हो म्यू की वैल्यू डिक्रीज होती है। ओके, अब आ जाते हैं गैसेस में। गैसेस के जो पार्टिकल हैं, जो मॉलिक्यूल्स है, वो अननोन है, बहुत दूर दूर है, तो कोहेसिव फोर्स की तो बात ही नहीं है। तो यहां पर विस्कोसिटी किसकी वजह से होती है? विस्कोसिटी तो गैसेस में भी होती है, गैसेस में विस्कोसिटी किस वजह से होती है वो चेक कर लेते हैं। क्या होता है, जो गैसेस के मॉलिक्यूल है वो रैंडमली जा रहे हैं, कोई इधर जा रहा है, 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 आपने पढ़ा भी होगा। तो गैसेस के मॉलिक्यूल्स के बीच में कोलिजन होता है आपस में। आपस में एक मॉलिक्यूल इधर जा रहा था, उस दूसरा मॉलिक्यूल ने क्या किया, उसको कोलाइड कर लिया, दो दूसरे मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल के साथ उसका कोलिजन हो गया, और इस कोलिजन की वजह से उसका जो फ्लो हो रहा था वो उसमें रेजिस्टेंस आ गया, या कह सकते हैं उसका फ्लो जो है वो चेंज हो गया। तो फ्लो में जो रेजिस्टेंस होगा वही तो विस्कोसिटी है। मतलब यहां पर जो विस्कोसिटी है वो किसकी वजह से है? कोलिजन की वजह से। वो यहां पर विस्कोसिटी किसकी वजह से है? कोलिजन की वजह से। गैसेस में विस्कोसिटी कोलिजन की वजह से है। और जैसे ही हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं, जब टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, गैस का जब टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है तो number of collision per unit time increase हो जाते हैं। Number of collision per unit time increase हो जाते हैं। किसकी, क्यों? क्योंकि रैंडमनेस इंक्रीज हो जाती है, जिसको एक और वर्ड कहते हैं molecular agitation. Molecular agitation increase होने की वजह से रैंडमनेस इंक्रीज होगी, और रैंडमनेस इंक्रीज होने की वजह से नंबर ऑफ कोलिजन इंक्रीज करेंगे। और जितने ज्यादा कोलिजन उतना ज्यादा रेजिस्टेंस, जितने ज्यादा कोलिजन उतना ज्यादा रेजिस्टेंस, तो यानी कि रेजिस्टेंस बढ़ेगा। अगर कोलिजन बढ़ेंगे तो रेजिस्टेंस भी इंक्रीज करेगा, और रेजिस्टेंस इंक्रीज कर रहा है तो मतलब विस्कोसिटी इंक्रीज कर रही है, रेजिस्टेंस इंक्रीज कर रहा है तो विस्कोसिटी इंक्रीज कर रही है। तो गैसेस के केस में, फॉर गैसेस म्यू की वैल्यू इंक्रीज करती है कब? जब हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं। म्यू की वैल्यू इंक्रीज करती है जब हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं। तो अब इसको लिख लेते हैं, जो हमने अभी समझा है इसको लिख लेते हैं। देखो क्या लिखा है, in liquids intermolecular distance is small, liquids में इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस स्मॉल होता है, and hence cohesive forces are more, इसमें कोहेसिव फोर्स ज्यादा होते हैं। फिर उसके बाद लिखा है व्हेन टेम्परेचर इज इंक्रीज्ड, जब टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे cohesive force decreases, cohesive force की वैल्यू डिक्रीज करेगी, and hence resistance to the flow डिक्रीजेज, इसीलिए आपका रेजिस्टेंस टू द फ्लो भी डिक्रीज करेगा। जब कोहेसिव फोर्स डिक्रीज करेगा तो रेजिस्टेंस टू द फ्लो भी डिक्रीज करेगा, एंड सो विस्कोसिटी डिक्रीजेज। और रेजिस्टेंस ही क्या है? विस्कोसिटी है। रेजिस्टेंस टू द फ्लो को ही विस्कोसिटी कहते हैं, इसका मतलब विस्कोसिटी भी डिक्रीज करेगी। तो इसका मतलब लिक्विड्स के लिए, therefore for liquids viscosity decreases with increase in temperature. Viscosity decrease करेगी टेम्परेचर इंक्रीज करने से। अब गैसेस के बारे में, इन गैसेस इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस तो था ज्यादा, intermolecular, intermolecular distance is large, intermolecular distance large है, इसका मतलब कोहेसिव फोर्स की वैल्यू बहुत कम होगी। Hence cohesive forces are negligible. Cohesive force क्या है आपके? नेग्लिजिबल है। अगर कोहेसिव फोर्स नेग्लिजिबल है तो विस्कोसिटी फिर किस वजह से है? सो विस्कोसिटी या रेजिस्टेंस टू द फ्लो भी बोल सकते हैं इसको, is due to collision between molecules. किसके लिए? गैसेस के लिए। गैसेस के लिए विस्कोसिटी किसके, किसकी वजह से है? कोलिजन, जो मॉलिक्यूल्स के बीच में कोलिजन होता है उसकी वजह से विस्कोसिटी होती है। और जब हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, when temperature is increased, molecular agitation भी बोल देते हैं, मॉलिक्यूलर एजिटेशन और रैंडमनेस इंक्रीजेज। रैंडमनेस इंक्रीज हो गई, कोई मॉलिक्यूल इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, तो रैंडमनेस वो इंक्रीज हो जाती है, which results in increase in number of collision per unit time. Per unit time यानी कि एक सेकंड देख सकते हो आप, एक सेकंड में जितने कोलिजन पहले हो रहे थे अब वो इंक्रीज हो गए हैं। Increase in number of collision, collision number of collision increase हो जाते हैं। अगर नंबर ऑफ कोलिजन इंक्रीज हो जाएंगे और कोलिजन की वजह से ही रेजिस्टेंस आ रहा है, इसका मतलब resistance to the flow increases. Resistance to the flow increase करेगा तो विस्कोसिटी इंक्रीज करेगी। Therefore with increase in temperature viscosity of gases increases. इसका डायग्राम देख लेते हैं, इसका ग्राफ देख लेते हैं। देखो विस्कोसिटी लिक्विड की काफी ज्यादा होती है, विस्कोसिटी लिक्विड की काफी ज्यादा होती है। तो जैसे जैसे टाइम, सॉरी, जैसे जैसे टेम्परेचर, जैसे जैसे आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे विस्कोसिटी की वैल्यू डिक्रीज करेगी। किसके लिए? लिक्विड्स के लिए। और गैसेस की विस्कोसिटी लिक्विड से बहुत कम होती है, गैसेस की विस्कोसिटी लिक्विड से काफी कम होती है। तो जैसे जैसे आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे विस्कोसिटी इंक्रीज हो रही है, इंक्रीज इंक्रीज इंक्रीज, इस टाइप से ये आया आपका गैसेस के लिए ग्राफ। तो ग्राफ जब बनाएंगे एक में ही बना सकते हो आप, अलग-अलग भी बना सकते हो। लिक्विड की विस्कोसिटी डिक्रीज करेगी और गैसेस की विस्कोसिटी इंक्रीज करेगी विद इंक्रीज इन टेम्परेचर, जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाओगे। तो ये हुआ टेम्परेचर का इफेक्ट। इसके बाद देखेंगे प्रेशर का क्या इफेक्ट होगा विस्कोसिटी पे।
अब देखते हैं कि प्रेशर के साथ विस्कोसिटी का वेरिएशन क्या होगा। देखो प्रेशर जैसे इंक्रीज करते हैं, लिक्विड्स पे जैसे इंक्रीज करोगे प्रेशर तो वॉल्यूम में ज्यादा डिफरेंट, डिफरेंस नहीं आता है, क्योंकि लिक्विड्स जनरली इनकम्प्रेसिबल होते हैं। लिक्विड्स जनरली इनकम्प्रेसिबल होते हैं और गैसेस कंप्रेसिबल होती है। तो लिक्विड्स के ऊपर जब आप प्रेशर लगाओगे तो इनकम्प्रेसिबल है तो ज्यादा इफेक्ट आएगा ही नहीं, विस्कोसिटी की वैल्यू चेंज नहीं होगी। लेकिन बहुत हाई प्रेशर जब लगा दोगे, जब बहुत हाई प्रेशर लगा दोगे तो क्या हुआ, थोड़ा बहुत वो कंप्रेस हो जाएंगे, और कंप्रेस हो जाएंगे तो इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस और भी डिक्रीज हो जाएगा, और इंटरमो-, इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस जितना कम होगा उतना ही आपका रेजिस्टेंस टू द फ्लो ज्यादा होगा। तो लिक्विड्स के केस में अगर बात करें तो जैसे ही आप प्रेशर बढ़ाओगे तो विस्कोसिटी पे ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता, बट हाई प्रेशर पे विस्कोसिटी इंक्रीज करती है। अब गैसेस पे आ जाते हैं। गैसेस में जैसे प्रेशर इंक्रीज करते हैं, गैसेस कंप्रेस होती है, कंप्रेस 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 होती है, बट इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस तो बहुत ज्यादा है, इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस से कोई फर्क पड़ ही नहीं रहा है, कोहेसिव फोर्स से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। बट जैसे जैसे आप प्रेशर बढ़ाएंगे उनके बीच में स्पेस तो थोड़ा सा कम होगा मॉलिक्यूल्स के बीच में, अगर स्पेस कम होगा बट इतना नहीं होगा कि अभी भी कोहेसिव फोर्स लगे, कोहेसिव फोर्स नहीं लगेगा। लेकिन क्या होगा कि जैसे जैसे उनके बीच में डिस्टेंस थोड़ा सा कम होगा तो जो अगर ज्यादा मॉलिक्यूल्स हो जाएंगे कम स्पेस में तो कोलिजन बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे? बिल्कुल बढ़ेंगे। तो गैसेस के केस में भी जब हा-, जब हाई प्रेशर होगा उस टाइम पे आपके कोलिजन्स इंक्रीज करेंगे, और कोलिजन इंक्रीज करेंगे तो इसका मतलब विस्कोसिटी इंक्रीज करेगी। तो लिक्विड और गैसेस दोनों के ही केस में जब कम प्रेशर है तो उस टाइम पे विस्कोसिटी में ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। यह हम कह सकते हैं कि विस्कोसिटी बहुत कम वेरी करती है प्रेशर के साथ, बट हाई प्रेशर पे विस्कोसिटी आपकी इंक्रीज करती है। तो हम लिख सकते हैं viscosity, viscosity varies very little with pressure, but at high pressure there is an increase in viscosity for both, दोनों के लिए, लिक्विड्स के लिए भी एंड गैसेस के लिए भी। तो इस केस में गैसेस के लिए भी और लिक्विड्स के लिए भी विस्कोसिटी इंक्रीज करती है। तो ये हुआ variation of viscosity with pressure.